वंदे भारत चलाने वाली पहली महिला लोको पायलट सुरेखा मुंबई एशिया की पहली महिला लोको पायलट सुरेखा यादव ने सोमवार को वंदे भारत एक्सप्रेस को सोलापुर से छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस CSMT तक पटरी पर दौड़ाया। इसी के साथ वह वंदे भारत एक्सप्रेस ट्रेन को चलाने वाली पहली महिला लोको पायलट भी बन गई हैं। मध्य रेलवे ने इस बात की जानकारी दी है। मध्य रेलवे के मुताबिक ट्रेन 13 मार्च को तय समय पर सोलापुर स्टेशन से रवाना हुई। आगमन के तय समय से पांच मिनट पहले CSMT स्टेशन पहुंची। 450 किलोमीटर की यात्रा पूरी करने पर यादव को CSMT स्टेशन के प्लेटफॉर्म संख्या आठ पर सम्मानित किया गया। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने ट्वीट किया, वंदे भारत नारी शक्ति द्वारा संचालित पहली महिला लोको पायलट सुरेखा यादव ने सोमवार को वंदे भारत एक्सप्रेस को सोलापुर से छत्रपति शिवाजी महाराज टर्मिनस CSMT तक दौड़ाया। महिला लोको पायलट सुरेखा यादव ने एक और उपलब्धि जोड़ी है, पश्चिमी वंदे भारत एक्सप्रेस का संचालन किया। मध्य रेलवे ने कहा, वंदे भारत की पहली महिला लोको पायलट बनकर महाराष्ट्र क्षेत्र में सतारा निवासी यादव 1988 में भारत की पहली महिला ट्रेन ड्राइवर बनी थी। उन्होंने राज्य और राष्ट्रीय स्तर पर अब तक कई पुरस्कार जीते हैं। यादव ने मध्य रेलवे के इतिहास में।